आज हम जानेंगे Eczema के बारे में कि Eczema क्या है, कैसे हो जाता है, क्या होते हैं, σümटम्स अगर किसी वेकतिकोम हुआ है, कैसे हम Eczema का पता लगाते हैं और कैसे हम इसका treatment कर सकते हैं के साथ पूरी तरह बने रही है आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आगम सिंग से सोधया स्वागत है आप सबेगा देखिए सबसे पहले जानते हैं बेसिक फंडामेंटल के बारे में कि एक्जिमा है क्या देखिए यह एक ऐस किसी स्किन कंडिशन है जिसमें कि हमारी स्किन ओवर सेंसिटिव हो जाती है किसी सब्स्टेंस के प्रती किसी केमिकल के प्रती या किसी इन्वार्मेंट के प्रती और उसके कॉंटेक्ट में आते ही स्किन में रैड किलर के रैश्र होने लगते हैं इचिंग होने लगती है ब मोटी लेयर वहां की बन जाती है जिसमें बहुत ज्यादा इचिंग होती है एक्जिमा को अगर जनरल तरीके से देखा जाए तो एक तरह की एलर्जिक रियक्शन है एक्जेक्ट एलर्जी नहीं है यह ओवर सेंसिटिविटी है स्किन की लेकिन यह एलर्जी की तरह यह जैसे क हम कुछ खटा खा लेते हैं कई लोगों को होता ऐसा कि कुछ खटा खा लिया उनको सुजन आ गए किसी चीज की कॉंटेक्ट में गया उनको वहां रैश्यस हो गया तो उसी तरह की यह कंडिशन है एक्जिमा लेकिन यह एक्जेक्टली एलर्जी नहीं है यह है ओवर तो अगर आपको इस तरह की सिंटम्स आ रहे हैं तो आपको एक डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए और डॉक्टर किस तरह से डाइग्नॉस करते हैं एक्जेमा को अब यहां पर यह जानना आपके लिए जरूरी है कई बार हमको यह मिसंडेस्टेंडिंग हो जाती है कि अग पॉंगल इंफेक्शन से भी अलग है इसका ट्रीटमेंट एक अलग तरीके से किया जाता जो कि अभी हम आगे जानने वाले हैं एक्जेमा को बेसिकली नॉर्मल सिंटम्स को देखकर ही डाइग्नॉस किया जा सकता है बड़ी आसानी से डॉक्टर जिस सिंटम्स को देखकर क कि डॉक्टर आसानी से एक्जामाइन कर लेते हैं कि यह एक्जिमा हो सकता है अब यहाँ पर एक और इंपॉर्डेंट चीज़ है जो कि आपके लिए जानना जरूरी है कि एक्जिमा कॉंटेग्वस नहीं होता यानि कि यह परसन टू परसन नहीं फैलता है यह कोई छूत की बिमारी नहीं है यह सकिन की ओवर सेंसिटिविटी है जो कि हमारे इम्यून सिस्टम के हाइपर एक्टिव होने की वज़े से हुई है इसमें होता क्या है जब भी हमारा इम्यून सिस्टम यानि कि हमारी प्रतिरोधक शमता किसी ऐसे तत्व के कॉंटेक्ट में आती है जिसे वЕक्ति को अगर मान लेजब गलव्स जो रबर केखलावस हैं लेतक्स केखलावस है उनसे ऐलर्जी है और उसने यह वे पहन ले और हमारी बॉड़ि अंदर अगर ब्ॉड़ि ब्ॉड़ि को लगता है गिल्ति इम्यून सेल से बहुत जाद है, हाईपर एक्टिविटी शो करेंगे, और हाईपर एक्टिविटी शो करने की वज़े से, यहाँ पर रेडनेस आ जाएगी, यहाँ पर आपको जलन होगी, खुजली होगी, इस तरह के सिंटम्स आने लगेंगे, तो कुल मिला कि यह hyper activity या फिर over sensitivity है skin की एक्जिमा के वैसे तो कई प्रकार है लेकिन सबसे common type का एक्जिमा है atopic dermatitis तो चलिए अब जानते हैं सबसे important point के बारे में जो की है एक्जिमा का treatment देखिए एक्जिमा एक तरह की skin over sensitivity है और यह होती है triggers की वज़े से तो यहाँ पर आपको दो चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको उस substance को उस chemical को उस environmental condition को avoid करना पड़ेगा जिस वज़े से आपको एक्जिमा हो रहा है यानि कि आपको उन सभी चीजों से दूर जाना है जिससे कि आपको इस तरह की over sensitive skin reaction, skin condition बन रही है उन चीजों से दूर हटना पड़ेगा अगर आप इन चीजों से हट जाते हैं तो आपको यह reactions नहीं होगी दूसरी चीज कि अगर आप एक्जिमा का घर बैठे treatment करने के कोशिश कर रहे हैं और successful नहीं हो पाया है तो अब यह जानकारी जो मैं आप देने वाला हूँ आपके लिए बहुत important है देखिए एक तरह की over sensitivity है skin की और यह हमारे immune system की वज़े से हो रही है अंदर से बाहर की और reaction एक तरहेगा मतला हमारी body के अंदर immune system work कर रहा है और उसका reaction आपकी skin पर दिख रहा है तो इसका treatment जो है अंदर से किया जाएगा ना कि बाहर से बाहर से आप primary treatment दे सकते हैं लेकिन इसकी over sensitivity आप अंदर से ही treat कर सकते हैं तो अब इसे अंदर से treat करने के लिए doctors आपको prescribe करते हैं कुछ anti-inflammatory drugs कुछ ऐसी दवाईयां जो कि आपकी सूजन को उस particular area की सूजन को घटाती है कुछ ऐसे drugs जो कि उस जगे पर अगर redness हो रही है तो वो हटाती है इचिंग हो रही है तो हटाती है तो आपको इसको अंदर से treat करना पड़ेगा immunity अगर आपकी उस जगे जादा active है तो आपको उस जगे उस immunity को थोड़ा suppress करना पड़ेगा तो ऐसी medicines आपको दिये जाती है कुछ ointment दिये जाते है उपर skin के उपर लगाने के लिए लेकिन उन ointment का काम होता है आपके skin के उपर जो scar बन चुका है जो डाग बन चुका है उसको हटाना वहाँ पर जो irritation हो रहा उसको दबाना मेन काम इस तरह से किया जाता है मतलब यह एक multi medicine concept है या पर मतलब बहुत सारी दवाईयां आपको एक साथ लेनी पड़ेगा अगर आपने उस जगे रैश हो रहा है अगर उसको ज़्यादा खुजा लिया ज़्यादा आपने scratch कर लिया है तो क्या होता कई बार आपको वहाँ नहीं ट्राय करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा आपको ऐसे टाइम पर अगर आपको एक्जेमा नहीं खत्म हो रहा है तो आपको एक डर्मेटॉलिस्ट को एक स्किन रोग विशेशक्य को जरूर दिखा लेना चाहिए क्योंकि हम क्या करते हैं शुरुवाती टाइम पर क् घर पर ट्रीट करने के कोशिश करते हैं एक टाइम होता है अगर आप कुछ पीरेट के लिए एक हफ्ता दो हफ्ता आपने देख लिया है कि नहीं मिट रहा है तो आपको उसको लंबा नहीं खीचना है उसको आपको जस्ट डॉक्टर के पास जाना है वह आपकी एक्च्वल है जिए इंफेक्शन हो गया या फिर एक्जिमा अगर और ज्यादा बढ़ गया तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी तो इससे अच्छा पहले डॉक्टर को दिखा लें इस तरह के मेडिकल ट्रीटमेंट आपको मिल जाएंगे एक्जिमा से डरे नहीं बहुत आस आगे भी मिलते रहें